नमस्कार दोस्तों, auto loan expert चैनल में आपका स्वागत है। मैं हूं राहुल। आज जो update है वो है SBI car loan scheme के बारे में। मैं आज आपको कुछ नए car loan के rate of interest आए हैं, इनकी update इस वीडियो में दूंगा। उससे पहले जिन लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। आपको यहाँ पर बैंकिंग से रिलेटेड सभी latest up to date information मिलती रहेंगी। दोस्तों, कुछ नए अपडेट्स आए हैं 15 OCTOBER 2022 से। rate of interest जो है वो चेंज हो चुके हैं। तो rate of interest क्या है वो मैं आपको यहाँ पे update दे देता हूँ। एट पॉइंट वन जीरो से लेके एट पॉइंट नाइन जीरो तक का स्लैब आ चुका है rate of interest में। ये डिपेंड करेगा आपके सिविल स्कोर के ऊपर। तो सिविल स्कोर क्या है? जिनकी सिविल 775 से ऊपर है, 775 एंड अबव, फिर वो 800 प्लस भी हो, उन सब के लिए तीन से पाँच साल तक seven eight point eight point one zero का rate of interest है। छः से सात साल में एट पॉइंट टू जीरो का rate of interest है। And seven fifty seven to seven seventy four eight point two zero का rate of interest है। एंड छः साल से लेके सात साल तक एट पॉइंट थ्री जीरो का rate of interest है। एंड सिविल स्कोर सेवन ट्वेंटी वन से लेके सेवन फिफ्टी सिक्स तक eight point four five and eight point five five. And seven hundred से लेके सेवन हंड्रेड ट्वेंटी जिनकी सिविल आती है सात सौ से सात सौ बीस तक, उनके लिए 8.70 एंड 8.80। जिनका सिविल 700 से नीचे रहेगा उनका अकाउंट सैलरी अकाउंट होना चाहिए, सैलरी sbi में आनी चाहिए, कॉर्पोरेट सैलरी अकाउंट होना चाहिए तो ही loan मिलेगा। अगर आपकी सैलरी sbi में नहीं आती है, सिविल स्कोर 700 से नीचे है तो loan नहीं मिलेगा। लास्ट सिविल स्कोर जो है वो साढ़े छः सौ है, साढ़े छः सौ से नीचे होगा तो loan नहीं मिलेगा। एंड सिविल ख़राब है तो मैंने बार बार बताया कि सिविल तभी कंसीडर्ड होगी जब कोई वैलिड रीज़न होगा। अगर सिविल में कोई राइट ऑफ एंड सेटलमेंट होगा तो नहीं एक्सेप्टेड है। ओनली क्रेडिट कार्ड, एक क्रेडिट कार्ड अगर किसी का राइट ऑफ एंड सेटल्ड है तो वो एक्सेप्टेड है, अदरवाइज वो एक्सेप्टेड नहीं है। इसके अलावा जिनका सिविल नहीं है, जिनका क्रेडिट स्कोर नहीं है, जिनकी सिविल या क्रेडिट स्कोर जिसको बोलते हैं, जिसका माइनस में आता है, उन लोगों के लिए 8.20 for three to five year and eight point three zero for six to seven year. ये डिपेंड करेगा उनके आर एस एम स्कोर के ऊपर। एंड इसमें 8.45 और 8.55 का rate of interest भी यहाँ पर दिया जाता है। तो ये डिपेंड करेगा कि आपका आर एस एम स्कोर कितना आ रहा है, आप कौन सी गाड़ी ले रहे हैं और आप कभी क्या करते हैं, आपकी इनकम क्या है। इसके अलावा प्री पेमेंट की बात करते हैं तो bank में जो है निल प्री पेमेंट पेनल्टी है। इस वक्त आप बीच बीच में अगर कोई पैसा जमा करना चाहते हैं, आपने आज loan लिया और आप कभी प्री प्री पेमेंट करना चाहते हैं तो कोई भी चार्जेस आपको यहाँ पे नहीं देने हैं, जीरो प्री पेमेंट चार्जेस हैं। अब फोरक्लोजर चार्जेस, अगर आपको loan बंद करना है तो दोस्तों आप यहाँ पे loan एक साल के बाद बंद कर सकते हैं। विद इन वन ईयर अगर आप loan बंद करते हैं तो दो परसेंट प्लस जी एस टी यहाँ पे आपको पेनल्टी लगेगी, चार्जेस लगेंगे फोरक्लोजर के। तो ये एडवाइस है कि आप एक साल तक एटलीस्ट loan चलाएं, एक साल के बाद अगर आपको बंद करना है तो आप बंद कर दीजिए।
bank में प्रोसेसिंग फ़ीस ज़ीरो है। 90 परसेंट तक bank फंडिंग कर देगी आपकी गाड़ी पे, जो भी आप गाड़ी ले रहे हैं उसका एक्सोरूम, इंश्योरेंस, आरटीओ तीनों का जोड़ के 90 परसेंट तक यहाँ पे फंडिंग हो जाएगी। इसके अलावा जो एज नॉर्म्स हैं दोस्तों वो भी चेंज हो चुके हैं। अब 21 साल से लेकर 70 साल तक का व्यक्ति एक car loan ले सकता है। यहाँ पर रीपेमेंट एज जो है हमारे पास पचहत्तर साल है। अगर आप 70 ईयर के हैं तो आप पाँच साल तक के लिए loan ले सकते हैं एंड उसके अलावा मैक्सिमम सेवन ईयर तक के लिए loan यहाँ पे मिलता है। कम से कम तीन साल है, फिर चार साल, पाँच साल। इसके rate of interest जो है एट पॉइंट वन जीरो से लेकर एट पॉइंट एट जीरो तक है एंड इसके बाद छः और साल, छः और सात साल जो आपको तीन साल से लेकर पाँच साल में rate of interest मिलेगा उससे दस पैसे का rate of interest ज़्यादा मिलेगा छः साल और सात साल में, ठीक है। अब ये rate of interest चाहे वो पेंशनर हो, चाहे वो आपके डिफेंस में हो, चाहे बिजनेसमैन हो, चाहे एग्रीकल्चर हो, या फिर आपके प्राइवेट जॉब हो, गवर्नमेंट जॉब हो, कोई भी कंडीशंस यहाँ पे बनी रहे इनकम की, rate of interest आपको सबको बराबर मिलेगा, किसी के लिए कोई चेंजेस नहीं है। हैंडीकैप भी अगर आप हैं तब भी rate of interest car loan अगर आप प्राइवेट लेते हैं तो सेम मिलेगा, यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं है। ये car loan प्राइवेट व्हीकल्स के लिए है, कमर्शियल व्हीकल्स के लिए नहीं है, वो एक उसके rate of interest अलग होते हैं, ठीक है। तो ये चेंजेस कब आए हैं? पंद्रह OCTOBER-2022 को। इसके अलावा मैंने अपने वीडियोस में, पुरानी वीडियोस में भी जानकारी दी है कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। अगर आपने वीडियोस नहीं देखी तो एक बार देखिए, कैसे एलिजिबिलिटी निकालनी है उसके बारे में भी मैंने आपको यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है, तो आप वहाँ पे जाके पता कर सकते हैं। ये एक छोटी सी वीडियो थी जिसमें मैंने आपको ये जानकारी दी है कि अभी जो लेटेस्ट update आए हैं rate of interest के वो आपको मालूम चल जाए। तो आज के लिए यही वीडियो थी। Thank you guys for watching my video and please subscribe, like and hit the bell icon. Thank you.